वेलकम बेक टू सूरज कम्ट्यूटर्स, आज हम आपको एक लैप्टॉप के बारे में बता रहे हैं, यह हमारे पास एक HP ProBook 440 G5 की मसीन है, इसके कीबोर्ड में क्या प्रोब्लम हो रही है, एक की मिसिंग है, पलस इसकी की नहीं चलती है, तो आज हम आपको बता रहे हैं, इ हम यह कवर कौलते हैं, कवर कौलने के बाद यहां पर दो स्क्रू होते हैं, इसमें यह दो स्क्रू कौलते हैं, दो स्क्रू कौलने के बाद यह हमारा यहां पर कीबोर्ड बाहर निकल जाता है, यह आपका पुराना कीबोर्ड है, जो खराब हो रखा है, बहुत इजी होता इसमें दो इसक्रूप ये कीबोर्ड होता है आज कल कुछ पर कुछ ये अपका नया कीबोर्ड हम इसमें फिट कर रहे हैं कुछ मोडल्स में होती है मशीने इंटर्नल कीबोर्ड होते हैं जो पूरी मसील खोल के लगाना पड़ता है उसमें भी सूरज कंप्यूटर सारा यह रिपेरिंग का काम आपको जैसा भी पता ही है पूरी पुरानी वीडियो में आप देखते हो कि सूरज कंप्यूटर सारा काम खुदी करते हैं यह एक्स्टरनल कीबोर्ड है तो यह बहुत EG है EG लग जाएगा कोई वो नहीं होगी जो इंटरनल कीबोर्ड होते हैं उनमें पूरा लैप्टॉप फोल के और उसको केसी को अटा के तब यह कीबोर्ड चेंज होता है उसमें तो यह तो एक नॉर्मल है जिसमें मैं आपको बता दे रहा हूं यह कैसे लगता है सुरज कंप्यूटर जो इंटरनल कीबोर्ड होते हैं उन्हें भी आप आप देखोंगे फुछ वीडियो में हमने आपको दिखाया हुआ है इंटरनल कीबोर्ड जैसे चैंज होते हैं एपल हो गहरा की तरह से उसकी ताइप के भी कीबो लोड होते हैं यह लोग होता है इसको लोग कर देते हैं अपकल जो दो करते हैं इसको टाइट हो गया है यह हम कीबोर्ड चेट कर लिए इसका तो इस परकार आप देखोंगे सुरेज कंप्यूटर से आपका लैपटोप प्रिपेरिंग का कोई भी काम हो कोई भी असेसिरी जो लैपटोप के कीबोर्ड चेंज, स्क्रीन चेंज, टच पैड चेंज, कोई भी हिंच चेंज, कोई भी प्रोब्लम हो आपको लैपटोप के रिगार्डिंग आप एक बार सुरज कंप्यूटर को अबस्चे कोल करें हमारे दिये गए नीचे नंबर पर आप फोन करें तो आपक हमारे वीडियोस को आप ज़्यादे ज़्यादे लाइक करें, शेर करें, थेंक यू